हेलो एविवन अस्सलामों आलेकुम मैं हूँ महा मुशर्ण रफ सेकिंडियर मैथामेटिक्स चेप्टर 2 स्टेट लाइन एक्सरसाइस 2.1 पढ़ा रही थी उसी को कंटिन्यू करते हैं कोशन नमबर 14 को चलें आएं समझते हैं बुक का कोशन नमबर 14 बुक का कोशन नमबर 14 ये है दा वर्टिसिक्स A, B, C of a triangle are 2,1, 5,2 and 3,4 respectively find the coordinates of the circumcenter and also the radius of the circumcenter of the triangle हमें जो हैं ट्राइंगल के तीन वर्टिसिक्स दिये हैं A, B, C, A दिया वहे, 2,1, B दिया वहे, 5,2,C दिया वहे, 3,4 find the coordinates of the circumcenter हमें जो है circumcenter के coordinates मालम करना है coordinates मतलब के 2 variable हमें मालम करना है X और Y and also the radius of the circumcenter of the triangle और radius भी मालम करना है तो सबसे पहले हमने P, X, Y suppose किया है एक circumcenter है triangle A, B, C का circumcircle क्या होता है कि triangle जो है triangle के तीनों वर्टिसिक्स से पास करे और जो बीच का जो point होता है इसको कहते है circumcenter और जो radius होता है से कहते है circum radius P, A एक radius है, P, B एक radius है, P, C एक radius है P, A, P, B, P, C तीनों आपस में बराबर होंगे radius according to question के साफ से P, A एक radius है, P, B एक radius है, P, C एक radius है P, B, P, C, P, P, B और P, C ये तीनों आपस में बराबर होंगे radius पहले हम निकालेंगे distance निकालेंगे P से लेकर A तक का A हमें क्या दिया वाता question के अंदर 2,1 A को हमने suppose कर लिया A वाले point को हमने suppose कर लिया X1,Y1 और जो P जो था ये जो हमें निकालना है ये जो है P, ये एक unknown है X,Y ये जो है ये भी unknown है ये दो variable है, ये दो unknown है हमें ये निकालना है तो हमने जो है, A जो है point दिया वा है triangle question के अंदर 2,1 इसको suppose कर लिया X1,Y1 और जो P जो हमें मालूम करना है X,Y ये नॉन है इसको कर लिया हमने X2,Y2 हम distance का formula लगाएंगे distance किसका निकालना है P से लेकर A तक का X2 क्या है हमारे पास X X1 क्या है 2 square Y2 क्या है Y Y1 क्या है 1 आप देखें के A-B का whole square,A-B का whole square इन दोनों के उपर जो है A-B का formula अपला होगा मैं side पे लिख देती हूँ A-B का whole square is equal to A square minus 2 A-B plus B square A क्या है X,B क्या है 2 पहले हम इसको solve करते हैं A-B का formula स्क्यूप पर लगाएंगे पहले हम A क्या है X, square आगे formula का A है X और B क्या है 2 B क्या है 2, square आगे formula का अब हम solve करेंगे इसको A-B का whole square का formula A और ये B A क्या है Y Y, square formula का आगे minus 2, A क्या है Y और B क्या है 1 B क्या है 1 square आगे formula का ये हम निकाल ले हैं P से लेकर A तक का distance X square minus 2 to the 4X plus 2, 2 is a 4 plus Y square minus 2, 1 is a 2 Y plus 1, 1 is a 1 X square लिखेंगे square वाली जो value है इसको पहले लिख देंगे X square है उसके बाद देखेंगे किसमे square है Y के उपर square तो यहाँ पर Y square अब देखें के square के बाद जो है X है न 2 minus 4X फिर उसके बाद Y है 2Y 4 plus 5 क्या होता है 5 यह हमारे पास आगया P से लेकर A तक का distance यह आगया हमारे पास P से लेकर A तक का distance अब हम निकालेंगे P से लेकर B तक का distance B क्या दिया वाता हमारे question के अंदर 5,2 इसको रखा suppose किया X1,Y1 suppose किया और P जो था unknown था X,Y यह भी unknown था यह एक pointer unknown कि हमने P रख दिया था तो इसको कर लिया हमने X2,Y2 support distance formula हम लगाएंगे distance किसका निकाल ले है P,B का निकाल ले है P,B लिखा X2 क्या है X,X1 क्या है 5,Y2 क्या है Y,Y1 क्या है 2 square अब हम यहाँ पर B जिस तरीके से पहले वाले P,A का जो distance निकाला तो उसके अंदर भी हमने A-B का whole square का formula लगाया तो दोनों bracket के उपपर इसमें भी जो है A-B का whole square का formula लगाएंगे दोनों bracket के उपपर A-B का whole square A square minus 2 AB plus B square A क्या है X,B क्या है 5 X square आग्या formula का 2 A क्या है X,B क्या है 5 प्लस B क्या है 5 यह होगे एक bracket solve formula हमने apply कर दिया अब इसके उपपर करेंगे हम formula अपलाएं A क्या है Y और B क्या है 2 Y square आग्या formula का minus 2 A क्या है Y और B क्या है 2 प्लस B square आग्या formula का X square minus 5 to the 10 X plus 5 to the 25 plus Y square minus 2 to the 4 Y plus 2 to the 4 P, A, P, B कर हम distance निकाल ले हैं sorry मुझे से यह थोड़ा वो हो गया हम लिख देंगे square वाले जो है X के उपड square है और Y के square पहले square वाला हमने लिख दिया उसके बाद हम लिखेंगे X उसके बाद Y minus 4 Y 25 plus 4 होते हैं plus 29 यह हमारे पास आगया distance P से लेकर A तक का distance A तक का distance आगया अब हम निकालेंगे P से C तक का C हमें क्या दियावा था 3,4 question के अंदर इसको suppose कर लिया X1,Y1 और P जोता अनौन था X,Y यह भी अनौन था यह पूरा point था यह हमें मालूम भी करना है तो इसको कर लिया X2,Y2 distance formula हम use करेंगे X2 minus X1 का whole square plus Y2 minus Y1 का whole square हम distance किसका निकाल दे हैं P और C का तो हमने लिख दिया P C X2 क्या है X X1 क्या है 3 square plus Y2 क्या है Y और Y1 क्या है 4 square अब इसके उपर B जिस तरीके से हमने पहले के 2 के उपर हमने A minus B का whole square का formula अप्लाई किया इसके उपर भी ऐसी होगा क्यूंकि A minus B का whole square का formula ही लगेगा A square minus 2 A B plus B square मैंने side पे लिख दिया A क्या है X और B क्या है 3 X square formula का आगया 2 A क्या है X और B क्या है 3 B क्या है 3 square आगया formula का A क्या है अब ये जो है हमारे पास bracket पूरा solve हो गया A minus B का अब इसके उपर जो है formula लगाएंगे A minus B का A क्या है Y और B क्या है 4 A है Y square आगया formula का minus 2 A क्या है Y और B क्या है 4 plus और formula का आगया square X square minus 3 to the 6X plus 3 to the 9 plus Y square minus 4 to the 8Y plus 4 to the 16 यह हम निकालने P से लेकर C तक का distance हम लिखेंगे पहले square वाली जो value को पहले लिख देंगे X square फिर Y के उपर है square फिर है minus 6X X वाली फिर उसके बाद Y वाली value लिखेंगे 8Y 16 plus 9 होते हैं 25 यह हमारे पास distance आगया P से लेकर A तक का P से लेकर A तक का हमारे पास आगया distance अब हम P A और P B दोनों को एक पल रखेंगे P A का हमारे पास distance हमारे पास आया था देखें आफ देखें हमारे पास P A का जो distance आया था वो आया था X square plus Y square minus 4X minus 2Y plus 5 और P B का हमारे पास distance आया था P B का हमारे पास आया था X square plus Y square minus 10X minus 4Y plus 29 अब देखें के दोनों के उप़र root है अब हमें root तो हटाना है तो हम क्या करेंगे squaring कर देंगे दोनों के उप़र squaring on both sides ठीक इसके उपड़ से भी मैं आपको बता देती हूँ X square plus Y square minus 4X minus 2Y plus 25 X square plus Y square minus 10X minus 4Y plus 29 अब देखें के X square देखें के left side पे है ये जो है अगर left side पे आएगा तो ये cancel हो जाएगा तो हम नहीं ला रहे हम यहीं से cancel कर देते हैं X square से X square होगे cancel ये जो है left side पे है ये left side पे आएगा तो ये जो है minus का हो जाएगा तो हम लिखने के जरुवत नहीं है हम cancel कर देते हैं बच्चा कहा हमारे पास माइनस प्वैकस माइनस 2y प्लस 5 यह यहां से बच्चा और यहां से बच्चा माइनस 10xrance माइनस 4y प्लस 29 कि डशी सकते हूं देखें के y वाली जो value है यहां पर right side पे क्या है minus 4y, यहां के हो जाएगी plus का 4y, यह as it is आगया 5, यहां क्या है plus का 29, यहां के हो जाएगा left side पे minus का 29, 10 में से, 10 में से 4 minus हुए, तो कितने बचे, minus plus minus, 10 में से 4 minus 6, बड़ी value के साथ है plus, तो 6x आगया, फिर उसके बाद, 4 में से 2 गए, plus minus minus, 4 में से 2 minus किये, तो कितने बचे, 2, बड़ी value के साथ क्या है, plus, तो plus 2y, 29, minus 5, 29 में से 5 minus किये, कितने बचे, 24, 24 बचे, बड़ी value के साथ है minus, तो minus 24, लिवर to 0, अब हम इसमें से, अब देखें कि इसके अंदर से 2 common आ रहा है, 2, 3, 0, 6 होता है, 2, 1, 2 होता है, 2, 12, 24 होता है, तो 2 आ गया common, 2, 3, 0, 6 हो गया, 2, 1 लिखने की जर्वत नहीं है, minus 2, 12 होता है, 24, यहां देखें कि 2 multiply हो रहा है, तो यहां आके जो है, यहां हो जाएगा divide, मतलब कि हो जाएगा 0, तो हमारे पास equation आईए, 3x plus y minus 12 is equal to 0, यह हमारे पास एक आगई equation, अभी तक हमारे पास coordinate नहीं आई, यह हमारे पास आगई एक equation, दो variable हमें मालूम करने हैं, तो दो variable के लिए दो equation आईगी, अब देखें, PB और PC, इन दोनों के एक रखेंगे, PB क्या था हमारे पास, PB था हमारे पास, नजर आ रहा है, PB था, distance हमारे पास आया था, यह वाला, हमने निकाला जो था, PB आया था, X square, plus Y square, minus 10X, minus 4Y, plus 29, और PC के आया था, हमारे पास, देखेंगे रहा, X square, plus Y square, minus 6X, minus 8Y, plus 25, अब इसमें भी सेम यही करेंगे, जैसे उपर क्या था, PA, PB को equal रखा था, और यहां रखेंगे, PB और PC को equal, यहां squaring करेंगे, squaring on four sides, तो यह दोनों के उपर squaring करेंगे, minus 10X, minus 4Y, plus 29, square आ गया, इसके उपर भी कट देंगे, squaring, square से root हो गया, cancel, square से root हो गया, cancel, X square, Y square, minus 10X, minus 4Y, plus 29, is equal to, X square, plus Y square, minus 6X, minus 8Y, plus 25, लेखें कि X square, X square, Y square, Y square, X square, यहां लिखा हुआ है, अगर यह right side पे जो लिखा हुआ है, X square यहां पर आएगा, minus का हो जाएगा, तो cancel हो जाएगा, तो हम लिखने रहे, X square से X square होगे, cancel, Y square से Y square होगे, cancel, minus, यहां पर क्या बचा, minus 10X, minus 4Y, plus 29, और यहां क्या बचा, minus 6X, minus 8Y, plus 25, अब देखें, minus 10X, X की value यहां, right side पे minus में हैं, यहां अक्के हो जाएगी plus में, यहां से exit हमने उतारा, यहां देखें, यहां Y की value क्या है, minus में, यहां अक्के हो जाएगी, left side पे, plus में, यह exit हमने उतारा, 29, यह जो है, plus में है, यहां अक्के हो जाएगी, minus में, minus 25, अब देखें, minus plus minus, 10 में से 6 गया, तो कितने बचे 4, 4 बचे लेकिन बड़ी वेले को साथ है, minus, minus 4X, minus plus minus, minus होगा, तो 8 में से 4 गये, तो 4 बचे, लेकिन यहां पर क्या है, बड़ी वेले को साथ है, plus, तो plus 4Y, 29 में से 25 गये, तो कितने बचे, 4 बचे, तो बड़ी वेले को साथ है, plus, plus 4, is equal to 0, अब यहां से जो है, minus 4 common ले लेंगे, क्योंके 4 बचे, 4 बचे, 4 बचे, 4 बचे, जब ही हमने ले लिया, minus, minus, plus 4 आगया, X आगया, बलके, sorry, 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 यहां पर आगया, X, minus, plus, minus, 1 लिखने के जरुट नहीं, 4 बचे होता है, 4, तो Y लिख देंगे, minus, plus, minus, minus, plus, minus, 4 आगया, यहां जो है, multiply हो रहा है, यहां आके, जो है, divide हो जाएगा, 0 से divide होगा, तो यह हो जाएगी पूरी, जो 0 से divide होगा, तो 4 हो जाएगा, यहां पर आके, 0, तो हमारे पास दूसरी equation आई, X, minus Y, minus 1, is equal to 0, या हमारे पास एक्वेशन आई, दूसरी, acquisition number 2, अब हम क्या करेंगे, जो हमारे पास equation आई, equation number 1 और equation number 2, इन दोनों को adding कर लेंगे, equation number 1 आई थी हमारे पास 3x plus y, 3x plus y minus 12 is equal to 0 और दूसरी equation हमारे पास आई थी x minus y minus 1 is equal to 0 x minus y minus क्या थी minus 1 is equal to 0 अब हम यह जो हमारे पास दो equation आई थी equation number 1 आई थी हमारे पास और यह आई थी हमारे पास equation number 2 अब हम इन दोनों को adding कर रहेंगे ending करने से यह होगा कि यहाँ पर जो है y cancel हो जाएगा plus का y और minus का y cancel हो जाएगा 3x और x होता है 4x minus minus plus तो यह हो गया 13 बड़ी value को साथ है minus का sign तो minus 13 4x लिखा यह minus का 13 है वहाँ आके हो जाएगा plus का 13 तो हमारे पास x की value आगई 13 upon 4 हमारे पास एक variable आगया x 13 upon 4 अब हम यह जो हमारे पास equation 3 आईए x के जो variable आया है हमारे x जो variable आया है 13 upon 4 अब हम इस equation को equation number 2 के अंदर put करेंगे equation number 2 कहती x minus y minus 1 is equal to 0 x के आया हमारे पास 13 upon 4 minus y minus 1 is equal to 0 अब देखेंगे यहाँ पर minus जो y जो है minus में है तो हम y को side ले जाएंगे क्यूंके y की value आजेगे हमारे पास 13 upon 4 minus 1 is equal to 4 13 इसका हमने ले दिया 13 में से 4 गए तो 9 upon 4 यह हमारे पास आगई value y की दूसरे variable की भी हमारे पास आगई answer x भी आगए y भी आगए जो हमें मालुम करना था p point यह जो हमने suppose क्या था यह जो हमने center में suppose क्या था x, y x आगए हमारे पास 13 upon 4 यह ना यह जो है और y आगए 9 upon 4 यह जो है हमें center का point की coordinate हमें मालुम करने थे find the coordinates of the circum center यह हमें मालुम करने थे circum center center को कहते है circum center और radius को कहते है circum radius तो हमें जो है अभी जो है मालुम हो गया है circum center के coordinates x, y x भी आगए y भी आगए अब हम निकालेंगे radius अब मैंने आपको बताया था अब मैं आपको ट्राइगरम समचाओं pa एक radius से pb एक radius से pc एक radius से p a, pb, pc आपस में तीनों radius बराबर होंगे हम निकालेंगे radius p a का यह देखें जहां आप यह देखें x-2, y-1 यह जो x और y है ना यह जो है हम लिख देंगे यहाँ पर x-2 और y-1 क्योंके यहाँ पर जो है यह जो हमारे पास equation आई थी हाँ पर square में आई थी तो हमने जो है x और y देख दिया है आपर अब जो है x हमारे पास आया है x आया हमारे पास 13 upon 4 13 upon 4 और हमारे पास y आया है 9 upon 4 4 है यह ना आप देख रहे ना आप देख रहे ना आइन आप आउंड 4 माइनस वन इसके उप पर भी आगा स्क्राइब 13 4 2 जा 8 4 9 4 जा 4 13 में से 8 माइनस हुआ तो क्या बचा 5 पाउंड 4 9 में से 4 जा 5 पाउंड 4 इसके ना होता है 16 4 4 जा 16 5 5 जा 25 5 5 जा 25 25 प्लस 25 होता है 50 और ये 16 देखें होता है रूट 50 अपाउंड 16 है और रेडियाज भी मालुम हो गया है अगर हमारा कोशन नमबर 14 का आंसर चैप्टर 2 एक्सरसाइस 2.1 अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा हो अल्ला हाफिस